Hello friends, welcome to our YouTube channel Asan Raah 4 You.
ओम गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे धनतेरस की रात तेरह दियों के एक महा उपाय के बारे में और साथ ही जानेंगे इन्हें कब, कैसे और कहां जलाएं। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी को धनतेरस मनाया जाता है। इस बार धनतेरस 2 नवंबर मंगलवार को है। इस दिन धन्वंतरी जी अमृत कलश के साथ प्रकट हुए थे। धनतेरस पर धन के देवता कुबेर, माँ लक्ष्मी, धन्वंतरी जी और यमराज की पूजा की जाती है। धनतेरस के दिन किए गए उपाय और खरीदारी में तेरह गुना अधिक वृद्धि के योग बनते हैं। इस बार धनतेरस पर त्रिपुष्कर योग और तीन ग्रहों की युति होने से यह दिन बहुत ही शुभ होगा। आज हम आपको धनतेरस की रात किए जाने वाले तेरह दियों का एक ऐसा अद्भुत महा उपाय बताने जा रहे हैं, जिसे यदि आप धनतेरस की रात करते हैं तो धन कुबेर और माँ लक्ष्मी की कृपा से आपकी धन संपदा में कई गुना अधिक वृद्धि के योग बनेंगे। धार्मिक मान्यता अनुसार पृथ्वी की समस्त धन संपदा, संपत्ति, वैभव और ऐश्वर्य के स्वामी कुबेर के लिए धनतेरस की शाम तेरह दीप समर्पित करना सबसे ज्यादा शुभ माना जाता है। इन तेरह दीपकों को जलाने से न केवल आपके घर में सुख शांति का वास होता है, बल्कि आपके घर द्वार पर रिद्धि सिद्धि का सदावास रहता है। तो आइए जानते हैं ये तेरह दिए किन किन स्थानों पर और कैसे जलाने चाहिए। धनतेरस की रात पूजा करते समय पहला दीपक आपको भगवान गणेश के लिए पूजा स्थल में ही जलाना है। यह दीपक शुद्ध घी का होना चाहिए। दीपक जलाते समय भगवान गणेश का ध्यान करें और दीपक में एक इलायची डाल दें। अब उनसे सुख समृद्धि की कामना करें। दूसरा दीपक आपको माता लक्ष्मी के नाम से जलाना है। यह भी आपको शुद्ध घी का ही जलाना है। इस दीपक को जलाते समय माँ लक्ष्मी जी का आवाहन कर उनसे प्रार्थना करें कि हे लक्ष्मी माता, आज से मैं आपके पूजन की शुरुआत कर रहा हूँ या रही हूँ। कृपा करके आप मेरे घर में धन के देवता कुबेर जी को साथ लेकर विराजें। तीसरा दीपक आपको भगवान धन्वंतरी जी के नाम से जलाना है। धन्वंतरी जी के नाम से घी या सरसों के तेल का दीपक जलाएं। इस दीपक में एक लौंग अवश्य डालें और भगवान धन्वंतरी जी से प्रार्थना करें कि वह आपको और आपके पूरे परिवार को निरोगी काया प्रदान करें। इस दीपक को पूजा स्थल पर ईशान कोण में रख दें। चौथा दीपक चौमुखा होगा, जो सरसों के तेल का यम देव के नाम का जलाना है। इस दीपक में आपको कौड़ी डालनी चाहिए। अगर कौड़ी न हो तो आप इस दीपक में एक रुपए का सिक्का डाल दें। अब इसे घर के मुख्य द्वार की दक्षिण दिशा में रख दें। पांचवा दीपक सरसों या तिल के तेल से चित्रगुप्त के नाम से जलाएं। धनतेरस के दिन चित्रगुप्त को प्रसन्न करना अति आवश्यक होता है। चित्रगुप्त के नाम का दीपक जलाने से घर में खुशहाली आती है। छठा दीपक तुलसी जी के नाम का जलाएं। यह दीपक शुद्ध घी का होना चाहिए। इसे तुलसी के पौधे के पास रख दें। सातवां दीपक सरसों के तेल से जलाकर जल देवता के नाम से अपने घर के या आसपास के जल स्रोत में जलाएं। धनतेरस के दिन आठवां दिया गौ माता के नाम का जलाना चाहिए। गौ माता में सभी देवताओं का वास माना जाता है, इसलिए इस दिन किसी गौशाला में जाकर एक दीपक अवश्य प्रज्वलित करें। नवा दीपक घर के आंगन में जलाएं। इस दीपक को जलाते समय उसमें एक रुपये का सिक्का या खिल डाल दें। दसवां दीपक आपको अपने घर की छत पर जलाना चाहिए। इस दीपक को जलाते समय उसमें सात पीली सरसों के दाने अवश्य डालें। ग्यारहवां दीपक आपको अपने पितरों के नाम से दक्षिण दिशा में जलाना चाहिए। यह दीपक आपको दक्षिण दिशा में धनतेरस से लेकर भाई दूज तक जलाना चाहिए। बारहवां दीपक गंगा माता के नाम से जलाएं और धनतेरस के दिन तेरहवें व आखिरी दीपक घर की तिजोरी या धन रखने के स्थान के लिए जलाया जाता है। धनतेरस की रात जलाए जाने वाले इन तेरह दियों के महा उपाय के दौरान आपको इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए कि भगवान गणेश, माता लक्ष्मी, धन्वंतरी जी और तुलसी माता के लिए दिया शुद्ध घी में ही जलाएं। बाकी दिए आप सरसों या तिल के तेल से भी जला सकते हैं। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि इन तेरह दियों को खाली नहीं जलाना चाहिए, अर्थात दिए में एक सिक्का अवश्य डाल दें और इन दियों को आप जिस स्थान पर भी रखें वहां पर फूलों का आसन या रंगे हुए चावल के ऊपर ही दिया रखें। जय मां लक्ष्मी।